यह भी बिल्कुल स्पॉंजी सी है और लाइट वेट है बिल्कुल क्या आप सर्व आप सर्व यह भी टो आप सांगो तो जो लास्ट वाला मेरा वीडियो था ना यह उसी के आगे इंगे अए यह उसी दिन का वीडियो है अभी जस्ट मैंने एक व्लोग खतम किया है और दूसरा मैं अभी शूट कर रही हूं तो वह व्लोग बहुत ज्यादा लंबा हो रहा था इसके लिए मैंने उसमें शेयर नहीं किया था कि मैंने प्राइमार्ग से और पाउंलेंड से क्या लिया था तो वह अभी आपके साथ शेयर करूँगी तो चलिए देखते हैं मैंने क्या-क्या लिया था मैं आपको बताती हूं एक एक चीज कि तो वो मैं आपको बताती हूं तो देखें ये सबसे पहले मैंने एक ये ली थी ये चपल और ये ना मैंने आपको बताया था वीडियो में थोड़ी सी छलक इसकी अच्छा बहुत दूसरी वाली जो चपल है ना वो बहुत से लोग शायद अंदाजा लगा लेंगे क्योंकि मैंने बोला था कि अंदाजा देख की हो जाएगा और वो मैं आपको बताती हूं पहले ये देखें तो ये एक चपल है ये बंद है इस तरीके से और सोल जो है ना वो इसका बहुत कमफरटेबल है बिल्कुल स्वांजी सा है तो इसलिए मैंने लिया है लाइट वेट है और इस तरीके का जो पैटर्न होता है वो मुझे बहुत पसंद है तो इसलिए मुझे देख के ही एक बार में ही एक नजर में ये पसंद आ गई थी तो मैंने ये ले लिए और साथ में मैं इसका प्राइज भी बता देती हूं आपको इसका प्राइज है हाँ देखें इसका प्र यह देखे, यह जो लास्ट वाली वीडियो में मैं आपने अगर देखी होगी वो पूरी वीडियो तो इसमें मैं यह ना इसका साइस पहन कर मैं यह देख रही थी, तो यह मुझे बहुत पसंद आई थी, यह भी बिल्कुल स्पॉंजी सी है, यह देखे, बिल्कुल अच्छी लग रही थी मुझे तो एक मैंने ये ले ली है और इसके सार बेटी के लिए मैंने ये चपल ली है और इसका भी कलर देखे मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बताया था महां पर सारे कलेक्षिन ऐसे आये हैं से लग रा क praw के समर के लिए हैं तो इसका भी जो color है ना वो multi color में है और बहुत ही vibrant color है ज्यादा कोई इसमें design या वैसा नहीं है complicated सा लेकिन ये बहुत मतलब अच्छा decent सा है दूसरा एक और चीज मुझे इसकी अच्छी लगी ये velcro जो है ना ये मैं इस तरीके की ही लेती हूँ अपनी बेटी के लिए तो इ ये लेने का मकसद यही है कि मतलब जितनी जादा comfortable चीज होगी तो बच्चे उतना जादा comfortable रहेंगे otherwise वो फिर परेशान होते रहेंगे तो मैं हमेशा उसके लिए अगर मैंने sandal ली है तो मैं इसी टाइप की लेती हूँ उसके लिए और अब मैं आपके साथ शेर करती हूँ से मैंने क्या लिया था तो सबसे पहले यह है कंटेनर का सैट है और यह छे का पैक है इस생 club एक मतलब बड़े size से लेकि एक प्रकैके यह सबसे चोटा size है तो कंटेनर है6 है और Fleetा कोई भी 7 के लिए store के लिए लगते हैं तो Cons Kombat मुझे अच्छा लगा और इसका प्राइस है आइंफिटिंग इसका प्राइस था 4 पाउंड हा मैं अगर गलत नहीं हो तो इसका 4 pound था which is good मुझे अच्छा लगा तो इसलिए मैंने यह ले लिया अच्छा चपलों की मैं बता दे थी इसका तो मैंने शाइद बताया भी था हाँ इसका 9 pound है इसका मैंने बताया था जो बेटी की मेरी चपल है उसका 11 pound है, मतलब इंडिया के 1100 रुपे हुए, और इसका है, इसका भी 11 pound है, तो मुझे बहुत जादा heavy वाली नहीं लेनी थी, तो ये मेरे हिसाब से बिल्कुल reasonable है, तो मैंने ये लिया है, मैं साथ साथ आपको price भी बता दी चल रही हूँ, इसका 4 pound मैंने बता दिया, ठीक ह जो लास्ट वाली वीडियो है, उसमें मैं ये उठा के देख रही थी, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है, तो उसमें मैंने डीटेल में pound land की और प्राइमा की बहुत सी चीज़े शेयर की है, तो वो जाके आप जरूर देखे, उसका link में description में दाल दूंगी, ठीक ह तो ये एक लिया है, इसका price था 1 pound, तो 1 pound बहुत मतलब सही था, ये तो लबता ही रहता है, वेकिंग वागेरा के लिए, या किसी भी चीज़ के लिए, तो ये एक मैंने ये ले लिया है, उसके बाद मैंने लिया है एक ये tray, ये बहुत बड़े size की tray है, पता नहीं वीडियो या अगर कुछ roast करना है, तो वो भी करते हैं, और size इसका बहुत अच्छा बड़ा है, actually मुझे ये लेने का मतलब क्या है, कि मुझे में जो हमारा मुंबई का लादी पाउं होता है, वो बनाना है, तो इसलिए मैंने ये लिया है, कि इसमें easily बन जाएगा, वैसे यहां पे ब्रेड बहुत अलग अलग टाइप के मिलते हैं, लेकिन जो पाउं भजी के साथ खाया जाता है, वो मुझे मतलब बनाना था, घर पे ही बनाना था, तो इसलिए मैंने ये लिया है, कि ये मैं उसमें बना सकूँ, और भी चीजों के लिए कामा जाएगा, ठीक है, तो ये इ बैन्विज मेकर लिया था, तो उसका मैं रिवीव आपके साथ शेयर करूँगी, कि वो कैसा है, उसकी अनपैकिंग आपके साथ करूँगी, तो आप जाके वो देखें, ठीक है, तो ये रखा हुआ था, मैंने आपको बताया था, जब रमजान वाली वीडियो मैंने डाली आपके साथ शेयर करूँगी, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ये इस तरीके की पैके में है, और ये आइधिंक, ओईल के लिए है, ये ओईल के लिए है, और तो ये देखें, कुछ भी नहीं है, तो इसके साथ एक मैंवल आया है, और इसमें इसके साथ ये डीटेल्स लिखे विए है, तो ये बाद में लेख लेंगे, एंड इसके साथ साइज इसका, ताकि छोटा ही है, आइधिंक, छोटे वाले जो ब्रेड्स होते हैं, उसके इसमें दो सैंविज आ जाएंगे, और अगर बड़े साइज का ब्रेड है, तो एक सैंविज आएगा, वैसे ये देख, मतलब ये है एक्चुल में पनीनी मेकर, जो लॉंग वाले ब्रेड होते हैं, ये उसके लिए है, तो उसके हिसाब से इसका साइज बिल्कुल सही है, बट अगर बड़े साइज का ब्रेड है, तो वो आइधिंक, इसके अंदर एक ही सैंविज आएगा, विच इस ओके, मेरे लिए तो ठीक है, और ये इस तरीके से इसका वायर है, वायर भी बहुत ज़्यादा छोटा नहीं है, है अच्छा खासा बड़ा है, ये इसका प्लक है, तो साथ में ये है, ये क्या है, मैं देखती हूँ, ये स्पैचुला है, ये आइधिंक, टर्न एक्स्ट्रा ओइल के लिए है, ये यहां लगता है, तो अब मैं आपके साथ यहां पर इसे यूस करके भी बता दूँगी, और एक दो चीजे भी शेयर कर लूँगी, ताके आप भी यूस करें कभी, तो इसको मतलब इसी तरीके से यूस करें, इस तरीके के सैन्विच ग्र तो यहां पर मैं अभी इसे प्लक में लगाऊंगी, इसे इसकी बटन अन करूँगी, और सबसे पहले इसे एक वेट टीशू से या मतलब नॉर्मल टीशू से थोड़ा पानी लेके इसे पहले क्लीन करूँगी, और उसके बाद इसे अच्छी तरीके से हीट कर लूँगी, बिना कुछ इसमें दाले, अच्छी तरीके से एक बार ये गरम हो जाए, उसके बाद स्विच ओफ करना है, हमें बटन और इसे ठंडा होने देना है, कोई भी इलेक्ट्रोनिक आप इस तरीके का सैन्विच में करिया, कोई भी जैसे वाफल मेकर सैन्विच में करोता है, वो मैं आपको ग्रिल करके बताऊंगी कि कितने अच्छे माक्स आये थे, और ये छोटा सा है, थोड़ी सी जगा लेता है, तो मैं सजेस्ट करूंगी इसे, कि आप भी इसे ले सकते हैं, ये मतलब अच्छा था यूज करना है, और अब इंशाल्ला नेक्स्ट वीडियो में आप पर, वो मैं आपके साथ जरूर शेर करूंगी, और आगे आने वाले व्लॉग्स में, कुछ व्लॉग्स में आपके साथ कुछ स्पेशल भी शेर करूंगी, तो मिलते हैं आपके साथ नए व्लॉग में, तिल देन, डू कमेंट, लाइक, शेर, और सब्सक्राइब, तो मैं य